स्टूडेंट्स, makeiteasy के इस प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है बच्चों, ठीक है। तो आज का जो सेशन है बताओ बहुत ही बढ़िया और बहुत ही मजेदार सेशन है, क्योंकि आज का जो क्वेश्चन है इसमें अक्सर जो बच्चे होते हैं कंफ्यूज होते रहते हैं। तो चलिए देखते हैं, इस सेशन में हम दो क्वेश्चन आपके लिए लाए हैं जो सिमिलर टाइप के हैं आपके, ठीक है, बस थोड़ा लैंग्वेज अलग-अलग है। तो हम देखते हैं किस तरह से इससे डील करेंगे। ये पर्टिकुलर क्वेश्चन आपका गेट 2009 का है, 1 मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है। इसको देखते हैं पहले ये क्या क्वेश्चन है। If a closed system is undergoing an irreversible process, कोई क्लोज सिस्टम है जिसमें क्या हो रहा है, irreversible process हो रही है, क्लियर है, irreversible process. The entropy of the system, the entropy of the system, ध्यान रखना यहाँ पे जो बढ़ने वाली इंपॉर्टेंट जो बात है वो यही है कि सिस्टम के एंट्रोपी पूछ रहा है, ठीक है। प्रोसेस क्या है, irreversible process है, और उस केस में सिस्टम की प्रॉपर्टी में क्या चेंज आएगा, must increase, always remains constant, must decrease, can increase, decrease और रिमेन कांस्टेंट, ठीक है। चलिए देखते हैं क्या इसका एक्चुअल में सॉल्यूशन होना चाहिए, ठीक है। बेटे जब भी बात आती है irreversible process की, ठीक है, हम कहते हैं कि entropy always increases, but this statement is not complete, this statement is not complete. Entropy of universe always increases, अब ये क्या है, कंप्लीट हो गया है, ठीक है। मतलब एंट्रोपी ऑलवेज इंक्रीजेस गलत। अगर हम बोले कि irreversible process है कोई, ठीक है, अगर मैं कहूं कि कोई प्रोसेस है irreversible process, ठीक है, irreversible process है बच्चों, ठीक है, मैं कहूं एक स्टेटमेंट मैंने बोला, पहला स्टेटमेंट एंट्रोपी ऑलवेज इंक्रीजेस, क्या ये सही है? दूसरा स्टेटमेंट बोला, मैंने बोला एंट्रोपी ऑफ यूनिवर्स ऑलवेज, अब बताइए कौन सा स्टेटमेंट इन दोनों में से सही है? आपको क्लियरली दिख रहा होगा कि स्टेटमेंट 2 जो है आपका सही है, statement 2 is right, but statement 1 is wrong. क्यों है मैं बताता हूं। यहां पे देखिए, क्योंकि यूनिवर्स की बात हो रही है, डेफिनेटली अगर कोई irreversible process हो रही है तो irreversible process के लिए यूनिवर्स के एंट्रोपी हमेशा आपकी बढ़ने वाली है, क्लियर है। लेकिन अगर अब हम बात करें कि एंट्रोपी ऑलवेज स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है। क्यों गलत है? अगर मैं बात करूं कि एंट्रोपी ऑलवेज इंक्रीजेस, मैं बात करूं कि सिस्टम के लिए, तो क्या सिस्टम के एंट्रोपी हमेशा बढ़ रही है? नहीं। कैसे? सपोज मैंने कहा कि ये कोई आपका सिस्टम है, ठीक है, सिस्टम है, ये पूरा सिस्टम है आपका, ठीक है, और आपने क्या किया, आपने क्या किया बच्चों, यहाँ पे हीट दी, ठीक है, हीट दी इसको, ऑब्वियसली इसकी एंट्रोपी क्या होगी, बढ़ेगी, एंट्रोपी क्या होगी, बढ़ेगी। लेकिन अगर मैं बोलूं कि आपने क्या है, यहां से हीट ली है, हीट दी नहीं है, बल्कि हीट इस सिस्टम ने बाहर सराउंडिंग को दी है, तो डेफिनेटली इस सिस्टम की क्या है, एंट्रोपी। क्यों? क्योंकि एंट्रोपी, चेंज इन एंट्रोपी क्या होता है आपका बेटा, चेंज इन एंट्रोपी क्या होता है, डेल क्यू अपॉन टी होता है, ठीक है। अब आप जान रहे हैं क्योंकि डेल क्यू अगर आप दे रहे हैं इस, इस वाले इस वाले केस में जब रिजेक्ट हो रही है, सिस्टम से बाहर जा रही है हीट, तो डेल क्यू क्या होगा, जब सिस्टम से रिजेक्ट होती है तो दैट इज नेगेटिव। तो इसका मतलब है कि आपका चेंज इन एंट्रोपी क्या है, आपका नेगेटिव है। नेगेटिव मतलब कि आपकी एंट्रोपी क्या हो रही है बच्चों, डिक्रीज हो रही है। क्लियर है? एंट्रोपी क्या हो रही है, आपकी एंट्रोपी जो है डिक्रीज हो रही है। क्लियर है? लेकिन अगर मैं इस वाले क्वेश्चन, इस वाले केस की बात करूं जहां पे मैंने ये यहाँ पे पेन चेंज कर देते हैं इसके लिए, ठीक है, ये आप ये वाले अगर मैं बात करूं, ऑब्वियस है कि अगर हीट दे रहे हैं सिस्टम को that is taken as positive, ठीक है। ऊपर वाले में क्या था, ये नेगेटिव, अगर हीट सिस्टम बाहर दे रहा है तो नेगेटिव, ठीक है। अब अगर ऐसा है तो क्योंकि सिस्टम हीट दे रहा है तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं कि चेंज इन एंट्रोपी अगर हम देखें तो वो आता है डेल क्यू अपॉन टी आता है। आप जानते हैं कि डेल क्यू आपका क्या है, दिस इज पॉजिटिव, ठीक है। इसका मतलब चेंज इन एंट्रोपी पॉजिटिव है, तो मतलब कि आपका चेंज इन एंट्रोपी अगर पॉजिटिव है तो एंट्रोपी मतलब आपकी इंक्रीज हो रही है। क्लियर है? इसका मतलब सेम सब कुछ हमारा पास सेम है, IRREVERSIBLE PROCESS है, IRREVERSIBLE PROCESS है। सिस्टम को एंट्रोपी दे रहे हैं तो एंट्रोपी बढ़ रही है, सिस्टम से बाहर जा रही है तो घट रही है, ठीक है। लेकिन अगर हम कंबाइंडली देखें, देखो क्योंकि इस ड्यूरिंग द प्रोसेस आपका क्या है, एक और टर्म आता है जिसको हम बोलते हैं एंट्रोपी जनरेशन, ठीक है। ड्यूरिंग द प्रोसेस आपका एक और टर्म आता है जिसको हम बोलते हैं S generation, entropy generation. Clear है? एंट्रोपी जनरेशन कहाँ ऐड होगी भाई? तो हम क्या बोलते हैं कि अगर हम बात करें, देखो सिस्टम से बाहर जब हीट गई तो सिस्टम के एंट्रोपी कम हुई, ठीक, लेकिन सराउंडिंग जिसने हीट ली उसके एंट्रोपी बढ़ गई। क्लियर है? एक की कम हुई, एक की बढ़ गई, ठीक है, ये हीट ट्रांसफर के कारण हुआ। लेकिन क्योंकि अगर IRREVERSIBLE PROCESS है तो इसके दौरान कुछ एंट्रोपी आपकी जनरेट होगी, तो उस एंट्रोपी जनरेशन की वजह से जो यूनिवर्स है, यूनिवर्स की entropy delta S, entropy change in universe, ये हमेशा क्या होगी, ग्रेटर देन जीरो। मतलब हमेशा यूनिवर्स की एंट्रोपी अगर वो बोलता है तो डेफिनेटली यूनिवर्स की एंट्रोपी आपकी इंक्रीज होगी IRREVERSIBLE PROCESS के कारण, लेकिन सिस्टम की इंक्रीज होगी या डिक्रीज होगी ये हम नहीं कह सकते। इंक्रीज भी हो सकती है और डिक्रीज भी हो सकती है। हाँ, यूनिवर्स की हमेशा इंक्रीज होगी, इसीलिए एंट्रोपी यूनिवर्स ऑलवेज इंक्रीजेस बिल्कुल सही है, लेकिन एंट्रोपी ऑलवेज इंक्रीजेस ये गलत है भाई, क्योंकि इंक्रीज भी हो सकती है, डिक्रीज भी हो सकती है और कांस्टेंट भी रह सकती है। क्लियर? कांस्टेंट कब रहेगी? जब क्या हो रहा है, हीट, हीट रिजेक्ट हो रही है और साथ में कुछ एंट्रोपी जनरेट हो रही है, ठीक है। मतलब अगर इक्वल अमाउंट का हो रहा है, जितना एंट्रोपी आपकी सिस्टम से बाहर जा रही है उतनी आपका अगर एंट्रोपी जनरेट हो रही है तो आप कह सकते हैं कि बराबर क्या कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आपका एंट्रोपी जो है total change in entropy of universe क्या हो सकता है उस केस में आपका जीरो भी हो सकता है। क्लियर है? क्लियर है? लेकिन वो किसके लिए होगा? ये वो सिस्टम के लिए होगा। सिस्टम की बात करें, यूनिवर्स, सॉरी यूनिवर्स नहीं, यूनिवर्स के लिए तो हमेशा बढ़ेगी ऑब्वियस है, सिस्टम के लिए बढ़ सकती है, ठीक है। सिस्टम के लिए क्या होगा, आपकी जीरो हो सकती है, बढ़ भी सकती है भाई, बढ़ेगी कब? अगर आपका क्या है ये हीट ऐड हो रही है सिस्टम में, ठीक है। इसका मतलब यूनिवर्स के लिए हमेशा इंक्रीज होगी, सिस्टम के लिए इंक्रीज भी हो सकती है, डिक्रीज भी हो सकती है और कांस्टेंट भी रह सकती है। तो मतलब एंट्रोपी ऑलवेज इंक्रीजेस बिल्कुल गलत है, entropy of universe always increase, this is a right statement. Clear है? Correct statement.
आ जाइए आप क्वेश्चन पे, जो क्वेश्चन आपका था बेसिक, ठीक है, ये क्वेश्चन था हमारा पहले, ठीक है। तो क्या होगा, सिस्टम की बात करिए इसने, हमने बोला कि सिस्टम के एंट्रोपी क्या है, इंक्रीज भी हो सकती है, डिक्रीज भी हो सकती है और रिमेन्स कांस्टेंट भी रह सकती है। तो इसका मतलब ये आपका आंसर है, ये गलत है, ठीक है। अगर यहाँ पे यूनिवर्स लिखा होगा एंट्रोपी ऑफ द यूनिवर्स, तब आपका क्या आना चाहिए, मस्ट इंक्रीजेस, क्लियर है। अदरवाइज सिस्टम की इंक्रीज, डिक्रीज या रिमेन कांस्टेंट तीनों में से कुछ भी हो सकता है, ठीक है। सिमिलरली एक, एक क्वेश्चन भी है, a system undergoes a state change from 1 to 2 according to the second law of the thermodynamics for the process to be feasible. भाई अगर प्रोसेस को प्रोसेस टू बी फीजिबल, अगर प्रोसेस को फीजिबल होना है एंट्रोपी चेंज क्या होना चाहिए, अगर प्रोसेस को फीजिबल होना है तो एंट्रोपी चेंज क्या होना चाहिए, what should be the change in entropy. एक बढ़िया क्वेश्चन है, अलग से भी इसको रख सकते थे हम, लेकिन चलो इसी भी कर देते हैं इसको, ठीक है। अब एंट्रोपी में क्या चेंज होना चाहिए भाई बताइए। पहले एंट्रोपी थी एस वन, ठीक है, अब जब प्रोसेस हो गई तब एंट्रोपी हो गई एस टू, क्लियर है। अब अगर प्रोसेस को फीजिबल होना है तो फीजिबल होने के लिए क्या होता है बेटा, देखो फीजिबल का मतलब है अगर फीजिबल होना है तो क्या होगा आपका, या तो प्रोसेस रिवर्सिबल होगी, ठीक, तो अगर रिवर्सिबल है तो एस वन रिवर्सिबल अगर प्रोसेस है तो आपका क्या होगा, एस वन और एस टू बराबर होंगे, क्लियर है, तो मतलब डेल्टा एस क्या हो जाएगा आपका, जीरो हो जाएगा। अगर प्रोसेस इरिवर्सिबल है तो डेफिनेटली क्या है, S one, S one, S one और एस टू जो है बराबर नहीं होगी, क्योंकि पहले एंट्रोपी कुछ और होगी, बाद में कुछ और होगी, ठीक है। अब एंट्रोपी में क्या चेंज आएगा ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, समझ गए, चेंज इन एंट्रोपी, क्लियर है, ठीक है। तो अगर इसको फिजिबल होना है तो चेंज इन एंट्रोपी में क्या होना चाहिए, क्या होना चाहिए भाई। अगर irreversible process है तो हमने बोला एस वन एस टू तो बराबर नहीं है, ठीक है, यहाँ तो हमने बोल दिया कि irreversible process में ऐसा है, ठीक है। लेकिन क्योंकि यहाँ पे इसने बोला एंट्रोपी चेंज, इसने ये नहीं बोला कि भाई एंट्रोपी चेंज किसकी, यूनिवर्स की या किसकी, किसी की नहीं बोला ना, तो मतलब हम समझेंगे कि एंट्रोपी चेंज सिस्टम की बात कर रहा है, ठीक। और हम जानते हैं कि irreversible process के लिए क्या है आपका, irreversible process के लिए काट देते हैं पहले, ठीक है। irreversible process के लिए आपकी जो है एंट्रोपी में क्या चेंज आएगा भाई, एंट्रोपी में एंट्रोपी आपकी इंक्रीज भी हो सकती है, डिक्रीज भी हो सकती है और सेम भी रह सकती है, क्लियर है। इंक्रीज, डिक्रीज और सेम कुछ भी आपकी रह सकती है, तो आपका ऑप्शन डी आंसर हो जाएगा, कैन बी पॉजिटिव, नेगेटिव और जीरो, क्या पॉजिटिव, नेगेटिव या जीरो में से कुछ भी हो सकती है अगर आपको क्या है फिजिबल बनाना है, ठीक है। लेकिन अब और आपके दिमाग में चलेगा कि सर इम्पॉसिबल सिस्टम एक होता है जिसमें आपका चेंज इन एंट्रोपी का होता है, तो बेटा इम्पॉसिबल सिस्टम का क्या होता है, इम्पॉसिबल सिस्टम में ये होता है कि आपका एंट्रोपी रिड्यूस नहीं हो सकती, ठीक है, फॉर द या फॉर द क्लियर मतलब अगर सिस्टम प्लस सराउंडिंग की हम दोनों की एंट्रोपी का सम करते हैं, एंट्रोपी आके अगर डिक्रीज हो रही है आफ्टर द प्रोसेस, इसका मतलब है कि process is impossible, that process is impossible. क्यों? क्योंकि आपकी एंट्रोपी कभी भी इंक्रीज डिक्रीज नहीं हो सकती यूनिवर्स की, या तो कांस्टेंट रहेगी, ठीक है, और या तो आपकी इंक्रीज, ठीक है, वो अलग चीज़ है। लेकिन इसने यूनिवर्स की बात नहीं की, इसने बोला कि एंट्रोपी चेंज सिंपली, तो हम ये मानेंगे कि सिस्टम की एंट्रोपी में चेंज क्या है, आपका पॉजिटिव भी हो सकता है, नेगेटिव भी हो सकता है और जीरो भी हो सकता है। क्लियर है? क्लियर है? और डेफिनेटली अगर ये बोल रहा है कि फिजिबल अगर है, टू बी फिजिबल का मतलब है, तो फिजिबल कौन सी होती है, irreversible प्रोसेसेस एक्चुअल में फिजिबल होती है, ठीक है, मतलब प्रैक्टिकली यही होती है। ये आपका आइडियल केसेस होते हैं जब हम रिवर्सिबल बोलते हैं, प्रोसेस कभी भी रिवर्सिबल वैसे होती नहीं प्रैक्टिकली, ठीक है। लेकिन फिजिबल में वैसे हम दोनों को आप ले सकते हैं कि ये चलो फिजिबल है, लेकिन जो फिजिबल नहीं है वो क्या हो सकता है भाई, वो भी एक इंपॉर्टेंट, उसके लिए एक अलग केस है जो हमने बताया कि अगर यूनिवर्स के एंट्रोपी वो पूछ रहा है तब जाके हम उस केस पे आ सकते हैं। क्लियर है? तब जाके हम उस केस पे आएंगे कि वो कौन सा फिजिबल होगा या नहीं होगा अगर यूनिवर्स के एंट्रोपी डिक्रीज हो रही है। तो यहाँ पे ऐसा कुछ भी आपको इंडिकेशन ना दिया गया है, ना ही पूछा गया है, सिंपली पूछा गया है कि एंट्रोपी चेंज की बात की गई है, तो सिंपली क्या है एंट्रोपी चेंज हम ये मानेंगे कि सिस्टम की बात कर रहा है, तो एंट्रोपी चेंज क्या है कुछ भी नहीं लिखा है ना इसने, ठीक है। अगर एंट्रोपी चेंज ऑफ यूनिवर्स पूछता तब हमारा क्या आंसर होता, अगर एंट्रोपी चेंज ऑफ यूनिवर्स पूछता तब हमारा क्या होता बेटा, तब या तो हमारा पॉजिटिव होना था या जीरो होना, मतलब बी ए आंसर होता अगर ये बोलता फॉर यूनिवर्स, ठीक है। अगर ये स्पेसिफाई करता कि यूनिवर्स के एंट्रोपी में क्या चेंज आएगा तो या तो पॉजिटिव होगा या जीरो होगा, ठीक है, change in entropy of universe. But उसने कुछ नहीं ऐसा पूछा है, कोई स्पेसिफाई नहीं किया, तो एंट्रोपी चेंज की बात कर रहा है, तो हम ये मान के चलेंगे कि सिस्टम की बात कर रहा है, तो वो पॉजिटिव निगेटिव जीरो मतलब इंक्रीज डिक्रीज या रिमेन सेम आपकी रह सकती है। क्लियर है? चलिए बच्चों, आई होप कि ये कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा, और जब भी ये क्वेश्चन आएंगे इन दोनों में से किसी भी तरह से क्वेश्चन या लैंग्वेज चेंज करके क्वेश्चन पूछेगा तो आप बिल्कुल डेफिनेटली इसको बहुत कॉन्फिडेंटली टिक कर पाएंगे, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक आती रहे। Thank you so much for watching this video.